अगर ये संदेश आपको मिला है, ये वीडियो आपको रिसीव हुआ है, तो निश्चित रूप से एक हज़ार प्रतिशत लिख के रख लीजिए, आप कोई साधारण व्यक्ति नहीं हैं। राइट my words, आप कोई साधारण व्यक्ति नहीं हैं, क्योंकि ये जो वीडियो है ये अपने आप में अविश्वसनीय होने वाला है और इसका वर्णन नहीं किया जा सकता, क्योंकि आज ये जो वीडियो मैं रिकॉर्ड करने जा रही थी तो उससे पहले ही बहुत ही विशेष चीज़ हुई है, बहुत ही विशेष घटना हुई है। तो ये वीडियो अगर आपको मिला है तो आप बहुत अद्भुत हैं। नमस्ते, मैं हूँ MuDita और MuDita SPiRITUALiTY में एक बार फिर से आपका ढेरों स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए महादेव के मैसेज रिसीव करने वाली थी, आपके लिए कार्ड्स निकालने वाली थी, रीड करने वाली थी, बट जैसे ही मैंने कार्ड्स शफल करना शुरू किया, मुझे गाइडेंस मिली है कि MuDita तुम्हें चैनलिंग करनी है ऑन कैमरा, और जो भी इस वीडियो को रिसीव करेंगे वो अपने आप में महादेव के चुने हुए होंगे। इसलिए मुझे उसके बारे में सोचने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि महादेव इस वीडियो को उन सभी तक लेके जाएंगे जो उनके डिवाइन चाइल्ड हैं या जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है, जिन तक ये संदेश जाने की ज़रूरत है, उन्हें ये मिल जाएगा। तो अगर आपको मिला है that mean महादेव ने आपको चुना है। तो यहाँ पे मैं आपके लिए चैनलिंग करने जा रही हूँ। जो सबसे पहला मैसेज मुझे रिसीव हुआ है वो आपके लिए सबसे पहला, जो अभी इसको, अ, जस्ट आपको इंट्रो देते वक्त मुझे रिसीव हुआ है, क्योंकि चैनलिंग करते वक्त सारे मैसेज हमें डायरेक्ट रिसीव होते हैं। तो वो मैसेज ये है कि आपके ऊपर एक हफ्ते से, एक सप्ताह से, वन वीक, एक सप्ताह से कोई नेगेटिव, नेगेटिव को मैं माइनस से इंडिकेट कर रही हूँ, कोई नेगेटिव एनर्जी आपके ऑरा में एंटर हुई थी। एक सप्ताह से कोई नकारात्मक शक्ति आपके ऑरा में एंटर हुई थी और इसकी वजह से आपको हेल्थ इशू या मेंटल स्ट्रेस या अपने काम में मन ना लगना, ईश्वर में विश्वास है लेकिन चीज़ें सही ना होना, इस तरह की ऊर्जा में आप थे। आपको ऐसा लग रहा होगा कि जैसे आपकी एनर्जी बहुत लो चली गई है, बहुत डाउन चली गई है एंड इस तरह की चीज़ें आपके साथ हो रही थी। मुझे यहाँ पे सुनाई दे रहा है कि आपके ऊपर किसी तरीके का नकारात्मक शक्तियों का प्रहार हुआ है, पर आप इतनी पावरफुल सोल हैं, आप इतने स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करते हैं, महादेव में विश्वास करते हैं, इसलिए, इसलिए आप इस वार को सह पाए हैं। ये आप हैं, ये आप हैं और जो प्रहार हुआ है वो क्योंकि आप एक प्योर ऑरा हैं तो ये आपका ऑरा होता है, आपके इर्द गिर्द आपका ऑरा होता है, आपकी एनर्जी फील्ड्स होती है। ऑरा होता क्या है कि हमारी बॉडी में जो एनर्जी फ्लो होता है, प्राण का संचार होता है, तो उससे एक विद्युतीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, यानी एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होती है। और आप ये जानते हैं कि जहाँ पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वहाँ मैग्नेटिक फील्ड भी होती है। तो ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं और इसकी वजह से एक इस तरीके का इस तरीके का क्षेत्र बनता है। जैसे आपने करंट के बारे में पढ़ा होगा, विद्युत के बारे में पढ़ा होगा कि जो इलेक्ट्रिसिटी होती है, जब करंट फ्लो होता है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो कैसे चुंबकीय क्षेत्र बनता है, कैसे उसका क्षेत्रफल बनता है। तो वैसे ही यहाँ पे आपका ऑरा बनता है। तो आपका ऑरा प्योर है एंड आपके ऊपर नेगेटिव एनर्जी का प्रहार हुआ है और ये आपके ऑरा में एंटर हुई, जिसका काफ़ी हद तक असर आपकी बॉडी पे हुआ। अगर ये कोई साधारण व्यक्ति होता जो स्पिरिचुअल नहीं होता तो संभव है कि वो इस स्थिति में हॉस्पिटल में एडमिट होने की कंडीशन में आ जाता या आईसीयू में उसे जाना पड़ता, या आप समझ सकते हैं कि मरना आसन, यानी मरने की स्थिति तक पहुंच जाना, ऐसा प्रहार हुआ है, ऐसी स्थिति में व्यक्ति पहुंच सकता था, पर आप सरवाइव करें, आपकी एनर्जी बस लो। आपको ऐसा लग रहा था कि मैं जैसे शरीर को, जैसे कपड़े को आप धोएं और कपड़े को पूरी तरीके से निचोड़ दें तो वो कैसा हो जाता है, वैसे पूरी शक्ति को जैसे किसी ने छीन लिया हो, पूरी शक्ति को जैसे किसी ने क्षीण कर दिया हो कि बुद्धि काम नहीं कर रही है, शरीर में ऐसा लग रहा है कि बल नहीं है, उत्साह नहीं है, कार्य में मन नहीं लग रहा है, आपको बार बार उबासी आ रही हो, ऐसा लग रहा हो कि सोना चाहते हैं पर नींद नहीं आ रही, मन व्याकुल है, घबराहट हो रही है। किसी नकारात्मक शक्ति का प्रहार आपके ऑरा के अंदर भीतर हुआ है और इसकी वजह से ये आपको सहना पड़ा। यकीन मानिए आप बहुत स्पिरिचुअल हैं और महादेव ने ऐसे आपको अपनी गोद में संभाला, अदरवाइज संभव नहीं था कि आप सरवाइव भी कर पाते। आपको तो बस ऐसा लगा कि मेरी ऊर्जा लो हुई, मेरी शक्ति कम हुई, पर ये बहुत बड़ा प्रहार था। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आपको इस आक्रमण से, इस प्रहार से सुरक्षा प्रदान कर दी गई है। ये जो प्रहार है इसको रिपेल कर दिया गया है। ऐसा लग रहा है कि जैसे महादेव ने अपना हाथ लगा दिया था कि उनके हाथ से जो छन छन के हल्का सा असर हुआ वो ही आप पर आया। इसका डायरेक्ट प्रहार आपके ऊपर नहीं हुआ क्योंकि आपके ऑरा के अंदर ये एनर्जी एंटर कर चुकी थी और अब आप फिर से वापस अपने आप को रिकवर कर पा रहे हैं, फिर से आप अपनी ऊर्जा में लौट रहे हैं और जल्द ही आप वो अपनी शक्ति को पुनः प्राप्त कर लेंगे। तो यहाँ पे महादेव आपको कंफर्म कर रहे हैं, पहला चैनल मैसेज यही है कि जो आक्रमण हुआ था वो तुम्हारी शक्ति को छीड़ करने के लिए, तुम्हें शारीरिक रूप से नुकसान पहुँचाने के लिए समाज में तुम्हें गिराने के लिए, पूरी तरीके से पराजित करने के लिए प्रहार था, लेकिन अब इससे तुम सुरक्षित हो। You are safe now, you are safe. मुझे सुनाई दे रहा है तुम सुरक्षित हो, चिंता मत करो, तुम सुरक्षित हो। और ऐसे एक क्या हज़ारों प्रहार अगर आपके ऊपर एक साथ किए जाएं तो भी आप सुरक्षित रहेंगे। You are guided, you are protected, completely protected. यकीन मानिए आपको वो सुरक्षा मिली है ना जो किसी को नहीं मिली। अगर आपको लगता है कि, अ, जो फिजिकल वर्ल्ड में किसी के पास चार पांच बॉडीगार्ड है उसकी सुरक्षा कर रहे हैं, वो भी उस इंसान को नकारात्मक शक्तियों से सुरक्षित नहीं कर सकते, जो फिजिकल एनर्जीज दिख रही हैं उनसे सुरक्षित कर सकते हैं। पर आपको वो सुरक्षा प्रोवाइड कर रहे हैं, वो आपको कवच दे रहे हैं, जो अदृश्य शक्तियां हैं उनसे भी आपको सुरक्षा दी जा रही है। तो पहला मैसेज यही है, किसी नकारात्मक शक्ति का प्रहार हुआ जिसने आपको पूरी तरीके से परेशान कर दिया, आपकी ऊर्जा काफ़ी निचले स्तर पर गई, पर अब आप वापस पुनः अपनी पूर्ण ऊर्जा में लौटेंगे और ये जो प्रहार है इसको महादेव ने रिमूव कर दिया है आपके ऑरा से, और धीरे-धीरे से आप देखेंगे कि आपकी एनर्जी फिर से वापस लौट रही है। अगला मैसेज क्या है जो मुझे रिसीव हो रहा है? चैंट ओम, ओम की चैंटिंग करिए। मुझे ओम सुनाई दे रहा है। वैसे ओम जब आप चैंट करते हैं ना तो आपका तीसरा नेत्र और थ्रोट चक्रा, अ, काफ़ी एनर्जी से भर जाता है। तो इस वक्त कहा जा रहा है क्योंकि आपके ऑरा पे प्रहार किया गया है तो आपकी शक्ति को वापस जोड़ने में ये सहायता करेगा ओम। ओम चैंट करने को कहा जा रहा है। ये चैनल मैसेज है। अगर आप ओम का चमत्कार देखना चाहते हैं ना तो बस आप सीधे बैठ जाइए और आपकी बैकबोन सीधी हो और पूरा ध्यान, पूरा ध्यान लगाते हुए अपनी सांसों पे और ओम को सात बार, ग्यारह बार बस चैंट करिए। देखिए इंस्टेंटली आपकी वाइब्रेशन में चेंज आ जाता है, इंस्टेंटली। ये सबसे पावरफुल है क्योंकि ओम, ये जो वाइब्रेशन है ये पूरी यूनिवर्सल वाइब्रेशन है। ओम में ही पूरा ब्रह्मांड समाया हुआ है। ओम किसी भी मंत्र का प्रारंभ है, ओम ही प्रारंभ और ओम ही अंत है। तो ओम अपने आप में बहुत शक्तिशाली है, तो ओम को चैंट करने को आपको कहा जा रहा है। और क्या मैसेज यहाँ पे जो सुनाई दे रहा है, ऐसा लग रहा है फोकस फोकस फोकस, आपका फोकस भटकाने की कोशिश की गई है। आपको महादेव कहना चाहते हैं फोकस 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 फोकस। आपका जो लक्ष्य है, आपके लक्ष्य से आपको डाइवर्ट करने की कोशिश की गई है। सो आपसे कहा जा रहा है फोकस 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 करिए, क्योंकि you are a leader, आप लीडर हैं, आपको कुछ करने के लिए भेजा गया है, आपको केवल यहाँ पे जीवन जीने के लिए, सारे सुख वैभव इकट्ठा करने के लिए या जो दुनिया कर रही है वो करने के लिए नहीं भेजा गया है। आपको महादेव ने चयन किया है। You are a warrior, you are a leader. So आप जो लोग कर रहे हैं केवल वो करते हुए जिंदा नहीं रह सकते। ये आपकी सोल को हार्म करेगा, क्योंकि आप यहाँ विशेष करने आए हैं तो उस चीज़ को फाइंड करिए। यहाँ पे कह रहे हैं फोकस करिए, फोकस करिए। आपका फोकस डाइवर्ट किया जाता है बार बार, लेकिन फोकस करिए, क्योंकि आप लीडर हैं, आपको लीड करना है लोगों को। और अगर लीडर सोता है तो सब सोते हैं। लीडर तब भी जागता है जब दुनिया सोती है, तभी तो वो विशेष काम करता है। तो आप वो हैं, आपको कहा जा रहा है। यहाँ पे मुझे पान का पत्ता, एक नाम सुनाई दिया पूजा। I don't know ये किससे रिलेट करेगा। मुझे एक नाम सुनाई दिया पूजा। पूजा वैसे प्रार्थना को भी कहते हैं जब हम प्रार्थना करते हैं, बट यहाँ मुझे किसी का नाम पूजा सुनाई दिया। आप में से किसी का हो सकता है या आपसे जुड़ा हुआ किसी से हो सकता है, आपकी फैमिली में किसी का हो सकता है। सो यहाँ पे पूजा और past, past and Puja, past life का या इस लाइफ में पास्ट आपका जो जीवन बीता है उसमें कोई चीज़ है जो आपको रिलीज़ करनी है। यहाँ पे एक नाम मुझे पूजा सुनाई दिया है। इसके अलावा चैनलिंग में मुझे एक पान का पत्ता दिखाई दिया है। पान का पत्ता बहुत ही शुभ होता है, पान का पत्ता बहुत ही शुभ होता है और सभी अच्छे अवसरों में, चाहे विवाह हो, चाहे कोई भी अनुष्ठान हो, पूजा हो, वहाँ पे पान का पत्ता यूज़ होता है। तो मुझे पान का पत्ता यहाँ पे दिखाई दिया है, इमेज दिखाई दी है। तो पान का पत्ते का अगर आपने कोई रिचुअल किया है वेरी गुड, अगर नहीं किया है तो नवरात्रि में पान का पत्ता ऑफर करिए। प्रसाद में पान के पत्ते का भोग लगाइए। वैसे पान के पत्ते का खाली भोग नहीं लगता, पान में बाकी चीज़ें रखी जाती है जैसे लौंग, इलायची, सुपारी, उसका भोग ऑफर करें, क्योंकि यहाँ पे मुझे पान का पत्ता दिखाई दे रहा है। अगर आपकी कोई विश है ना, आपकी कोई विश है, इच्छा है, तो पान के पत्ते को ले अच्छे से, साफ से उसे वॉश करके उसके ऊपर आप सुपारी, लौंग, इलायची, थोड़ा गुलकंद इस तरह से रख कर और उसे ऑफर करें माता को नवरात्रि में। अगर आप अपने ऑरा के ऑरा में कोई नेगेटिविटी है, कोई काली नज़र है, कोई बुरी नज़र है, कोई बद्दुआ है जो आपके ऑरा में ट्रैप हो गई है, तो आप तो भी आप पान का जो भोग है वो ट्यूसडे को हनुमान जी को ऑफर कर सकते हैं। आपकी जितनी भी नेगेटिविटी है, जो भी आपकी नज़र है, बुरी नज़र है, रिमूव हो जाएगी अगर आप ये चीज़ दो से तीन मंगलवार भी करते हैं। ओके, चलिए अब देखते हैं और क्या है जो वो आपको कहना चाहते हैं। जब आप इसे सुन रहे हैं हर हर महादेव ज़रूर लिखें, भगवान शिव का ध्यान करें, उनके चंद्रशेखर स्वरूप का ध्यान करें, क्योंकि ये मैसेज बहुत ख़ास है। ये डायरेक्ट मुझे रिसीव करने को ऑर्डर दिया गया है, आदेश दिया गया है।
यहाँ पे कहा जा रहा है MuDita, जो इस वीडियो को देख रहे हैं ना, वो बहुत प्रिय है महादेव के, बहुत खास हैं, बहुत लाडले हैं। आप देख रहे हैं मेरा कैमरा अपने आप जैसे श्रिंक हुआ है, थोड़ा सा वाइब्रेट हुआ है। ऐसा लग रहा है कि महादेव आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा प्यार करते हैं। क्यों करते हैं? तो यहाँ पे आपने पास्ट लाइफ में आप विद्वान रहे हैं। मुझे आपके पास्ट लाइफ से जुड़ा हुआ कोई मैसेज दिखाया जा रहा है। पूर्व जन्म, पूर्व जन्म कहा जा रहा है। अगर आपको लगता है कि मुझे ज्ञान नहीं है, मुझे चीज़ें पता नहीं है, मुझे ग्रंथों के बारे में नहीं पता, मुझे धर्म ग्रंथों में जो लिखा हुआ है उसकी नॉलेज नहीं है, तो यहाँ पे लिटरली महादेव का मैसेज ये रिसीव हो रहा है कि जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आप इस पृथ्वी पर तब उपस्थित थे जब बहुत सारे लोगों को धर्म ग्रंथों का ज्ञान नहीं था और उस वक्त आपको धर्म ग्रंथों का ज्ञान था। आपने वो सारी नॉलेज ली हुई है, आपको वो सारी विधियाँ पता हैं, कैसे अनुष्ठान किया जाता है, कैसे कोई संकल्प लिया जाता है, कैसे चीज़ें की जाती हैं। वो जो गूढ़ रहस्य है जो छुपा हुआ है हमारे ग्रंथों में, वो गूढ़ रहस्य आप जानते हैं। इस लाइफ में आप हो सकता है उन चीज़ों से ना गुजरे हों, आपको लगता है मैं नहीं जानता, बट you know that, आपको वो पता है, शत प्रतिशत वो आपको पता है, आपको वो सब पता है और आप चाहें तो उन चीज़ों को वापस से हासिल कर सकते हैं। क्या होता है ना कि जब हमारा शरीर छूटता है तो वो जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो हमारी स्पिरिचुअल बॉडी में होती है, वो सारी इन्फॉर्मेशन स्पिरिचुअल बॉडी में होती है। जब हम आकाशिक रिकॉर्ड की बात करते हैं तो वो स्पिरिचुअल बॉडी की इन्फॉर्मेशन की ही बात करते हैं। ऐसा नहीं है कि आकाश में लाइब्रेरी बना के रखी है और वहाँ पे सबके बारे में इन्फॉर्मेशन रखी है। वो सारी इन्फॉर्मेशन हम खुद ही कैरी करते हैं, अपने साथ कैरी करते हैं, जितनी लाइफ में जाते हैं हमेशा कैरी करते हैं। तो एक जन्म क्या, इस पृथ्वी पर आपके जितने जन्म हुए हैं ना, उन सारी इन्फॉर्मेशन को आप खुद कैरी कर रहे हैं। और वो इतना स्मॉल है, इतना सूक्ष्म से भी सूक्ष्म है। सोचिए, जो सूक्ष्म शरीर है वो एक चींटी में भी प्रवेश कर सकता है, एक हाथी में भी प्रवेश कर सकता है और एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया में भी प्रवेश कर सकता है। मतलब कितना छोटा है जिसको आप इमेजिन नहीं कर सकते। और उस छोटे में भी माइक्रोस्कोपिक लेवल यानी माइक्रोस्कोप से भी अपने सूक्ष्म बॉडी को आप नहीं देख सकते और उसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन स्टोर है। कितनी इंफॉर्मेशन, उतना तो आपका कंप्यूटर आप इस पृथ्वी पर बना ही नहीं सकते उस उतना डाटा को, इतनी इंफॉर्मेशन को स्टोर करने में। आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है, जितनी भी लाइफ की इंफॉर्मेशन है, वो इमेज फॉर्म में स्टोर होती है, स्टोरी फॉर्म में स्टोर होती है। जैसे आप मूवी देखते हैं उसमें इमेजेस होती हैं, कुछ वर्ड्स होते हैं, कुछ इमेज होती है, वैसे ही हमारी लाइफ की सारी इमेजेस, सारी इंपॉर्टेंट मोमेंट्स वहाँ पर स्टोर होती हैं, चाहे वो पाप हो चाहे वो पुण्य हो, वो सारी चीज़ें, या स्पिरिचुअल प्रैक्टिस हो या हमारा ज्ञान हो, वो सारी चीज़ें स्टोर होती हैं। पर जब वो सूक्ष्म शरीर यहाँ से जाता है तो उसकी जो मेमोरी है उसको धीरे धीरे जब वह वापस यहाँ भेजा जाता है तो उसको क्या किया जाता है, बाइंड अप कर दिया जाता है। मतलब आप यूँ समझ लीजिए कि फोल्डर बने हुए हैं, हर लाइफ का एक फोल्डर बना हुआ है और उस फोल्डर को एक स्पेसिफिक नेम दे दिया जाता है, बट उस फोल्डर को एक्सेस करने के लिए आपको स्पिरिचुअली अवेकन होना पड़ेगा। That mean आपके पास ही वो कंप्यूटर है जिसमें आपकी सारी इन्फॉर्मेशन भरी हुई है, जितनी भी आपने जन्म लिए हैं आपकी सारे आध्यात्मिक ज्ञान की इन्फॉर्मेशन भरी हुई है, पर वो सारे फोल्डर आप नहीं खोल सकते क्योंकि उसमें एक पासवर्ड लगा है। पासवर्ड क्या है? पासवर्ड है महादेव। महादेव ही, शिव ही पासवर्ड है। पर शिव पासवर्ड को लगाने के लिए आपको अपनी चेतना से जुड़ना होगा और इस पासवर्ड को अगर आप लगा लें तो उसमें जितनी भी फाइल है वो कोई भी फाइल आप एक्सेस कर सकते हैं, खोल सकते हैं। और ये फाइल है कहाँ? ये फाइल आपके ब्रह्मरंध्र में है। जो आपका ये सर है ना, जो आपका ये सर है, इसमें आपके ब्रह्मरंध्र में ही वो सारी इन्फॉर्मेशन है जिसको आप आकाशिक रिकॉर्ड, पास्ट लाइफ कुछ भी कह लीजिए, वो सब कुछ यहीं पे स्टोर है। तभी तो जो ऋषि होते थे या अ, साध साधना करने वाले होते थे, योगिक होते थे, वो क्या करते थे, वो बैठे बैठे उनका फिजिकल बॉडी यहीं पे होता था और वो अपने सूक्ष्म शरीर से, स्पिरिचुअल बॉडी से, उनकी फिजिकल बॉडी यहीं पे होती थी, वो स्पिरिचुअल बॉडी से वो किसी भी आयाम में चले जाते थे, वो किसी भी लोक में चले जाते थे अपनी स्पिरिचुअल बॉडी से। और कई बार देखा जाता था कि उनकी जो फिजिकल बॉडी है वो यहीं पे बैठी है और स्पिरिचुअल बॉडी से वो दो जगह पे पहुंच गए हैं, तीन जगह पे पहुंच गए हैं। जैसे आप योगानंदा परमहंस की ऑटोबायोग्राफी में पढ़ेंगे किस तरीके से उनके गुरु वो ध्यान करते हैं, वो वहाँ पे वहाँ पे भी उपस्थित होते हैं, दूसरी जगह पे भी उपस्थित होते हैं। या बहुत सारे ऐसे स्पिरिचुअल गुरुज़ के बारे में आपको जब आप पढ़ते हैं उनकी बायोग्राफी या कोई विशेष ज्ञान, तो वहाँ पे आपको पढ़ने को मिलता है कि स्पिरिचुअल बॉडी से वो अलग-अलग जगह पे एक साथ उपस्थित थे। कैसे? उनका शरीर एक जगह पे था पर वो तीन जगह पे, चार जगह पे वो अपनी स्पिरिचुअल बॉडी से जाते हैं। पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर उन्हें एक साथ अलाइन दिखता है। कैसे? क्योंकि वो उस ज्ञान को एक्सेस कर पाते हैं, उन्हें अपने सारे जीवन दिखाई दे रहे होते हैं, क्योंकि वो अपने अंदर वो जो लाइब्रेरी है, वो जो फोल्डर्स है, उन्हें एक्सेस कर पाते हैं, क्योंकि उन्होंने इस पासवर्ड को लगा लिया है। जो शिव है, जो महादेव है या जो कृष्ण है, वो पासवर्ड, जो यूनिवर्स है, जो डिवाइन है, उस पासवर्ड को वो अब एक्सेस कर पा रहे हैं। क्या आप कर सकते हैं? क्या मैं कर सकती हूँ? बिल्कुल कर सकते हैं, हम भी कर सकते हैं अगर हम थोड़ा सा प्रयास करें। तो यहाँ पे महादेव आपसे कहना चाहते हैं कि पास्ट लाइफ में आपने वो सारी चीज़ें अचीव की हैं और आप बहुत विद्वान हैं, रहे हैं, पर उसको ढक दिया जाता है। क्यों? क्योंकि इसके लिए आपको एफर्ट डालना पड़ेगा, इसके लिए आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा वहाँ तक जाने के लिए। तो वही कहा जा रहा है कि तुम सब कुछ जानते हो। महादेव कह रहे हैं तुम्हारे पास सारे आंसर हैं, तुम सब कुछ जानते हो। और क्या है जो भगवान शिव आपसे कहना चाहते हैं? वो क्या है जो वो आपसे कहना चाहते हैं?
वो आपसे कह रहे हैं कि कुछ है जो तुमने उगाया था, कुछ है जो तुमने उगाया था। उगाना मतलब कुछ बोया था, उसका रिजल्ट तुम्हें मिलेगा। और ये पास्ट लाइफ से, पूर्व जन्म से संबंधित है। कुछ आपने बोया है, वो मिलना है। मैं इसके लिए एक कार्ड निकालना चाहूँगी कंफर्मेशन के लिए, आपने क्या बोया है? कुछ तो है जिसके बीज आपने पूर्व जन्म में लगाए हैं और उसके रिजल्ट आपको अब मिलने हैं। शिव शंभू मदद करें हमारी। कुछ बीज लगाए हैं मैंने कहा, फाइव ऑफ वाटर, ओके। आपने इमोशनल इन्वेस्टमेंट की थी किसी रिश्ते पे, किसी इंसान पे, क्योंकि यहाँ पे मुझे इमोशन और पर्सनल लाइफ दिख रहा है। किसी चीज़ पे आपने इन्वेस्टमेंट की लेकिन आपको लॉस हुआ, आपको वहाँ सेटिस्फेक्शन नहीं मिली, आपको वो रिश्ता पूरा होते हुए नहीं दिखाई दिया, वो चीज़ ख़त्म हुई। और वो जो बीज जो आपने प्रेम समर्पण वो जो वहाँ पे लगाया था, मुझे ऐसा लग रहा है किसी रिश्ते को पूर्ण समर्पण किया गया, जैसे किसी से बेइंतहा मोहब्बत की जाए और वो मोहब्बत मिले ना, ख़त्म हो जाना उस चीज़ का, जैसे अधूरी कहानी, कंप्लीशन ना हो पाना। और उस दर्द को लेके आप यहाँ पे आए हैं। तो जो आपने बोया था, यहाँ पे मैं कह रही हूँ कुछ बोया है, कुछ तो बोया है, उसका रिजल्ट आपको इस लाइफ में मिलेगा। तो कुछ लोग यहाँ पे महादेव के लिए ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी जो लव स्टोरी है, जिनका जो संबंध है, रिश्ता है, वो पास्ट लाइफ में पूरा नहीं हुआ और इस लाइफ में वो चीज़ आपने बहुत एफर्ट दी, बहुत प्यार दिया, बहुत लोगों को सम्मान दिया, वो चीज़ आपको मिली नहीं, पर उसका रिजल्ट आपको इस लाइफ में मिलेगा। इस लाइफ में आपकी वो चीज़ कंप्लीट होगी। कुछ लोगों के लिए ये लव स्टोरी है जो इस लाइफ में वो प्रेम वापस मिलेगा, वो सम्मान मिलेगा। और कुछ लोगों के लिए ऐसा है कि आप जितना डिज़र्व करते थे आपको सम्मान या प्रेम नहीं मिला, पर इस लाइफ में वो चीज़ें आपको मिलेंगी क्योंकि आपने पास्ट लाइफ में बहुत दिया है पर आपको रिटर्न में नहीं मिला। इस लाइफ में मिलेगा, ये आपके लिए कंफर्मेशन है, क्योंकि आपने पास्ट में लगाया था पर आपको रिजल्ट नहीं मिला, तो अब आपको रिसीव करना पड़ेगा। अब आपको फसल काटनी है, that mean आपको रिसीव करना है। और क्या है, ऑल राइट, यहाँ पे आप एनर्जी देखेंगे, सेवन ऑफ फायर। ये क्या है? कहा जा रहा है, महादेव आपसे कह रहे हैं कुछ चीज़ें हैं जो आपकी लाइफ में अधूरी रही, पूरी नहीं हुई, उनका दुख हुआ, आप रोए, आप परेशान हुए, बट इस लाइफ में वो चीज़ें आपको अचीव होनी है, मिलनी है। लेकिन कहा जा रहा है कि अपनी बिलीव को, अपने डिसीजन पे अडिग रहो। अगर तुमने निर्णय लिया है ना कि मुझे इस व्यक्ति के साथ खड़े रहना है, मुझे इस व्यक्ति के साथ जीवन व्यतीत करना है, तो हर हाल में उसका साथ दो। अगर तुमने कह दिया, अगर तुम्हें विश्वास हो गया, अगर तुम्हें महादेव से ब्लेसिंग मिल गई और तुमने चयन कर लिया, उसके बाद अगर तुम पीछे हटते हो तो ये पाप होगा। क्यों? क्योंकि तुमने चुना है, तुमने विश्वास किया है, तुमने गाइडेंस को फॉलो करके यहाँ तक आए हो। अगर आपको पता चल चुका है कि आप ट्विन फ्लेम हैं तो उसको पूरी तरीके ईमानदारी से निभाइए, आगे बढ़िए। क्योंकि यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर आपने संदेह किया कि मैंने सही किया या गलत किया, मेरी चॉइस सही है या गलत है, तो ये आपको फिर से वापस इस एनर्जी में ले आएगी। उस चीज़ को पूरा होने के लिए इस बार आपको वापस आना है, इस बार आपको बोल्ड तरीके से लड़ना होगा, स्टैंड लेना होगा। अगर भाई किसी चीज़ को चुना है तो उसके लिए खड़े हो जाओ, पैर जमा के खड़े हो जाओ एंड अपने विश्वास पे भरोसा रखो। ऐसा कहा जा रहा है, महादेव कह रहे हैं अपने विश्वास पे भरोसा रखो। अगर तुम्हें लगता है कि ये व्यक्ति ही मेरा जीवन साथी है, इसके साथ मुझे एक डिवाइन कनेक्शन फील होता है, ये मेरे पास्ट लाइफ से आता है, हमारा कोई संबंध है जो बहुत गहरा है, जो शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता, हम बिना कहे एक दूसरे की बात समझ लेते हैं, उसके मन की बात मैं पढ़ पाता हूँ, वो मेरे मन की बात पढ़ पाती है, हम बहुत फैमिलियर हैं, एक दूसरे के अंदर ही हमें अपना घर दिखाई देता है। तो ये ऐसे ही नहीं है, ये इनकम्प्लीट रही थी स्टोरी और ये पूरी होनी है। तो इसलिए अगर आपने डिसीज़न लिया है तो उसके साथ खड़े रहिए। यहाँ पे मैंने लव लिखा है, यहाँ पे मुझे लव की एनर्जी ही दिख रही है, एक ट्रायंगल बनते हुए दिख रहा है, एक इमेज बनते हुए दिख रही है। प्रेम का अधूरा रह जाना एक त्रिकोण बनते हुए और उस कहानी को पूरा करने के लिए बहुत बोल्ड तरीके से सभी शक्तियां आपकी सहायता कर रही हों इस लाइफ में वो पूरा होनी है। पर आप अगर डर जाते हैं, आप अगर घबरा जाते हैं, आप अगर अपने लिए स्टैंड नहीं लेते या अपने चॉइस पे बिलीव नहीं करते हैं, ट्रस्ट करिए इस पृथ्वी पर। वैसे ये पृथ्वी बहुत छोटी है, पर कोई भी हमसे मिलता है ना, हर व्यक्ति किसी विशेष कारण से मिलता है। आपके फ्रेंड्स जो बनते हैं या आपके एनिमी जो बनते हैं, अगर आप रिमेंबर करें, थोड़ा सा याद करें, आपके स्कूल टाइम में कुछ लोग होंगे जिनसे आपकी बहुत बनती होगी, कुछ लोग होंगे जिन्हें देख के आपको गुस्सा आता होगा।
पर आज के टाइम में अगर आप याद करेंगे तो जो अच्छे थे और जो बुरे थे दोनों से आपको फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो टाइम पीरियड बीत गया। वो उस टाइम पीरियड में आपकी स्कूलिंग में आपको कुछ सिखाने आए थे और कुछ लोग आपका कर्मा बैक करने आए थे। जैसे कोई टीचर है, टीचर का काम अच्छा है, बच्चों को प्यार करना सिखाना है, पर कई बार क्या होता है कुछ टीचर कुछ बच्चों के साथ बहुत बहुत अजीब बिहेव करते हैं जो नहीं करना चाहिए, या किसी स्टूडेंट के साथ कोई ऐसा बिहेव जैसे कि उसके अंदर ईर्ष्या की भावना, जलन की भावना, द्वेष की भावना उत्पन्न हो जाती है, तो वो टीचर के रूप में भी कोई कर्मा है जो लौटाने आता है। या क्लास में कोई ऐसा बच्चा जो हमेशा आपको ट्रिगर करता हो, बुली करता हो, वो कोई कर्मा लौटाने आया था। लेकिन आज जब आप याद करेंगे तो वो चीज़ें आपको हंसी के जैसी लगेंगी, क्योंकि ना तो अब उनसे कोई कांटेक्ट रहा होगा आपका, और जो अच्छे थे या जो बुरे थे वो दोनों निकल जाते हैं जैसे ही आप उस जर्नी को पूरा करते हैं। ऐसे ही जब आप थोड़ा और आगे बढ़ेंगे और अपने कॉलेज डेज याद करेंगे तो देखेंगे उस वक्त भी काफ़ी लोग रहे होंगे, किसी से आपका अटैचमेंट हुआ होगा, कोई आपका विरोध करते होंगे, और अब क्या हुआ, धीरे धीरे सब अपनी लाइफ में अलाइन हो जाते हैं, मतलब वो भी एक लर्निंग थी। तो इसी तरीके से हर टाइम पे कुछ लोग आते हैं और लोग जाते हैं, वो आपकी लर्निंग और लेसन के लिए होते हैं। पर यहाँ पे अगर किसी की बात हो रही है जो पूरे विश्वास के साथ आपके साथ खड़ा है, कोई है, ये आपके पास लाइफ से आते हैं और इनके साथ आपका रहना ये डिवाइन की मर्जी है। इन कार्ड्स को रीड करते वक्त मुझे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ऐसी एनर्जी फील हो रही है कि जैसे आप ओल्ड सोल हैं, आपने बहुत चीज़ें सीखी हैं, बहुत पढ़ा है, आपके पास बहुत ज्ञान है, लेकिन आप ट्रैप में फंस गए इस लाइफ में। अब महादेव आपको वहाँ से धीरे धीरे निकाल रहे हैं, काफ़ी हद तक उन्होंने निकाल लिया है। अब वो पूरी तरीके से आपको पुनर्स्थापित करना चाहते हैं और वो आपको उस दिव्य शक्ति क्षेत्र में बुलाना चाहते हैं। इसलिए ये घटनाएं आपके साथ हो रही हैं और आपसे कहा जा रहा है कि अगर एक भी व्यक्ति आपके जीवन में आता है तो बिना ईश्वरीय इच्छा के नहीं आता है। विश्वास करो, अगर कोई व्यक्ति सालों से आपके साथ खड़ा हुआ है तो वो ऐसे ही नहीं है, वो आपका साथी है। यहाँ पे मुझे पापा सुनाई दिया, फादर, फादर, फादर फिगर। आपके जीवन में फादर या फादर फिगर, ये भी आपके पूर्व जन्म से संबंधित है। कई बार क्या होता है, कोई गुरु, कोई मित्र या हमारा सहयोगी अलग-अलग रूप में हमारी लाइफ में आता है। कभी वो मित्र बन के आ जाता है, कभी वो फादर बन के आ जाता है, कभी वो गुरु बन के आ जाता है। तो आपके इस लाइफ में आपके फादर बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये एक डिवाइन सोल है। इनका और आपका रिश्ता मुझे पूर्व से दिख रहा है। कुछ लोग के लिए यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आपके पिता के साथ जो आपके रिश्ते हैं इसमें कोई रहस्य छुपा हुआ है। फादर, मुझे फादर सुनाई दे रहा है। आपको लगता होगा कि आपके फादर की और आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, या आप अपने पिता से मनोभाव से जुड़े हुए हैं, मन से जुड़े हुए हैं। एक ही मन है जो दो रूपों में विभाजित है और जो आपके पिता के मन में चलता है वही आपके मन में चलता है, जो आपके मन में चलता है वही आपके पिता के मन में चलता है। आपकी बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग है और ये इस कारण से है कि आपकी और आपके पिता की जो सोल है इसका आपस में गहरा संबंध है, आपके फादर की और आपकी। इस वक्त पिता पुत्र, पिता पुत्री के संबंध में आप आए हैं, लेकिन आपका अपने पिता के साथ एक अटूट संबंध है, गहरा संबंध है। कुछ तो खास है। इधर आप महादेव से दोनों एक साथ जुड़े हुए हैं, आपके आराध्य देव ने आप दोनों को एक साथ जोड़ा है और पिता पुत्र या पुत्री और पिता के रूप में भेजा है, या आप दोनों का सोल कॉन्ट्रैक्ट है एक दूसरे को ऊपर बढ़ाने का, सिखाने का, एक दूसरे की सहायता करने का। ये आपका सोल कॉन्ट्रैक्ट है अपने पिता के साथ। भगवान शिव और क्या कहना चाहते हैं? वो क्या है जो आपका सुनना ज़रूरी है? क्या है जो आपका सुनना ज़रूरी है? महादेव हमारी सहायता करें। ये देखिए, महादेव हमारी सहायता करें। महादेव हमारी सहायता करने को तैयार हैं। वो कह रहे हैं कभी भी ख़त्म नहीं होता अंश। ये मैंने निकाला नहीं, ये अपने आप फॉल हुआ है। एंड वन थिंग, ये भाई साहब कहाँ चले गए? ये एक्चुअली मैं यही रीड करना, यही मुझे आ रहा था, पर मैं इसकी कंफर्मेशन मांग रही थी। आपको ये दिखाई दे रहा है, ये एक छोटे से जीव हैं, ये कहाँ से आए पता नहीं, पर ये चीते हैं और इनको मैं थोड़ा यहाँ से बाहर निकाल देती हूँ। ठीक है, ओके, ऑल राइट। ये महादेव की कृपा से ही आए कि आप इमेजिन कर सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से ये टेबल पे है, ऊंचे पे है और उसके ऊपर ये क्लॉथ है, उसके ऊपर ये कॉपी है और ये प्रकट हो गए महादेव की कृपा से। तो ये जो चीते महाराज हैं ये आपको यहाँ पे मैसेज दे रहे हैं wealth, wealth, rich money, wealth, rich money. और इसके साथ ये जो तुमने पास्ट में अचीव किया वो तुम अभी भी अचीव कर सकते हो। ये बेल पत्र है और इसकी आकृति आप देखिए कितनी सुंदर हो चुकी है। भगवान शिव कहना चाहते हैं कोई भी चीज़ समाप्त नहीं होती और ब्रह्मांड का भी यही नियम है।
अगर आप पढ़ते हैं ये law, energy can neither be created nor destroyed, it can be converted from one form to another. बस रूप परिवर्तित होता है, वो कभी भी समाप्त नहीं होता। ना तो किसी के अंदर शक्ति है उसे जन्म देने की, ना किसी के अंदर शक्ति है उसे समाप्त करने की। व्यक्ति मरता है तो मरता नहीं है, उसका रूप परिवर्तित होता है, सोल दूसरी बॉडी में जाती है। जो फिजिकल बॉडी है ये भी नहीं मरती। अग्नि, जल तत्व, आकाश, पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु, ये पंच तत्व अपने अपने तत्वों में विलीन हो जाते हैं, मरता नहीं है। इसीलिए अगर आप गूढ़ रहस्य समझे तो इन तत्वों को पुनर् इकट्ठा करके फिर से जो जीवन दिया जाता था, जैसे आप राक्षसों के बारे में पढ़ेंगे कि जो दानव होते हैं उनके पास पुनर्जीवन प्रदान करने की क्षमता है, शक्ति है उनके गुरु शुक्राचार्य पे, वो कैसे करते हैं, उन्हीं पंच तत्वों को वापस बुलाते हैं और फिर वो मंत्र देते हैं और वो फिर से जीवित हो जाते हैं। मतलब मरता नहीं है, किसी के अंदर बनाने की या ख़त्म करने की शक्ति नहीं है, बस रूप परिवर्तित होता है। तो रूप जितना पुराना होगा, जितना पुराना होगा, जितना पकेगा, उतना ही सुंदर निखर के आएगा। महादेव कह रहे हैं ये तुम हो, तुम बहुत, जितना ये सोल ओल्ड होती जाती है उतनी सुनहरी होती जाती है। आज जो अचार बनाए जाते हैं ना, उन्हें जितना आप रखते हैं वो उतना और स्वादिष्ट होता जाता है। विनेगर जितना पुराना होता है उतना अच्छा हो जाता है। सोल जितनी पुरानी होती है वो उतनी अच्छी हो जाती है। तो यहाँ पे महादेव कह रहे हैं कि जितना जितना उसे तपाया जाएगा वो उतना अच्छा होगा। ये आप हैं, ये कभी समाप्त नहीं होगा। आपने कुछ यहाँ पे सीखा है, आपके पास जो ज्ञान है वो है, बस आपको ये जो वाइट एनर्जी है इसको रिप्लेस करने की ज़रूरत है। जो धुंध है बादलों की से हटाने की ज़रूरत है। मुझे इस इससे यहाँ पे मैसेज, यहाँ पे आप देख रहे हैं कितनी सारी ब्रांचेस निकल रही हैं, कितनी सारी शाखाएं निकल रही हैं। आप मुझे ऐसी सोल दिख रहे हैं जिनके, जिनसे बहुत सारी सोल्स जुड़ी हुई हैं, बहुत सारी ओल्ड सोल्स जुड़ी हुई हैं। आपको ये थोड़ा सा तर्क संगत लग सकता है कि ऐसा कैसे संभव है, पर वो सभी लोग जो, जो इस फिजिकल वर्ल्ड में भौतिक रूप में नहीं रहते, वो सतयुग के हो सकते हैं, वो द्वापर के हो सकते हैं, वो, वो छुपे हुए रहते हैं। छुपे हुए इन द सेंस वो उन्हीं के सामने आते हैं जिनके सामने आने की आज्ञा उन्हें परमात्मा देते हैं, विशेष कार्य से, विशेष योजना से। तो ऐसे लोगों की नज़र आप पे है। जैसे हम बात करते हैं महाअवतार बाबा जी, योगानंदा परमहंस की जो गुरुदेव परंपरा है, तो वहाँ पे महाअवतार बाबा हमेशा हमेशा रहते हैं, चिरंजीवी हैं, वो हमेशा इस पृथ्वी पर रहते हैं। पर बहुत कम लोगों को, बहुत कम लोगों को उनके दर्शन।
तो ऐसे बहुत सारे सिद्ध हैं, बहुत सारे सिद्ध हैं जो इस काल के ना हो, कलयुग के ना हो, या कलयुग के प्रारंभिक दौर के बहुत ही सिद्ध जन हैं, बहुत प्योर सोल हैं, उनसे आपकी शाखाएं जुड़ी हुई हैं। बहुत सारे पूर्व जन्म में आपने जो चीज़ें की हैं वो सभी लोग आपसे जुड़े हुए हैं। वो अलग-अलग आयाम में हैं, पर उनकी शाखा आपकी जैसे एक-एक शाखा उनके साथ जुड़ी हुई है। आपके ऊपर अगर आपको लगता है केवल महादेव की कृपा है तो ये आपकी भूल है। महादेव की कृपा तो है, लेकिन इसके साथ-साथ उनके जो भक्त हैं, उनके जो उच्च कोटि के शिष्य हैं, उनके जो ऐसे हैं जो उन्होंने जिन्होंने उनके दर्शन किए हैं, ऐसे लोगों की शाखाएं आपसे जुड़ी हैं, उन सब की ब्लेसिंग, मुझे ऐसा लग रहा है बहुत सारे लोग आपको ब्लेस कर रहे हैं, इसलिए आप इस कलयुग में यहाँ पे थोड़ा सा स्पिरिचुअली अलाइन हो रहे हैं, वरना ये पॉसिबल नहीं था, ये संभव नहीं था। और भी थे आपके साथ जुड़े हुए, लेकिन वो टूट के बिखर गए, गिर गए। आप अगर अभी तक जीवित हैं, स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं, तो ये आपकी कोई भी मेहनत नहीं है, आप नहीं कर रहे हैं। कभी भी अभिमान ना करें कि आप कर रहे हैं, आपसे करवाया जा रहा है। और ये वो लोग करवा रहे हैं ना जिनको आप देख नहीं सकते, जिनसे आप मिल नहीं सकते। पर अगर आप पूर्ण समर्पण करें, इतना आध्यात्म में खो जाएं कि आपकी मांग बन जाए कि मुझे मिलना है, तो ये आपके सामने भी आएंगे। पर इनको देखने के लिए दिव्य दृष्टि चाहिए, वो नेत्र चाहिए, वो शक्ति चाहिए, क्योंकि इनकी जो शक्ति होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, है ना। तो ये जहाँ पे आते हैं वहाँ पे आप समझिए भूकंप आ जाएगा। तो उस उसको कैरी करने के लिए, होल्ड करने के लिए वो प्लेस उतना पवित्र होना चाहिए। हमारा ये जो शरीर है ये इतना पवित्र और इतना ऊर्जावान होना चाहिए। तो यहाँ पे वो चीज़ समझिए, जो ईश्वर के इस तरह के डिवोटी होते हैं, इस तरह के भक्त होते हैं, जो दूसरे आयाम में रहते हैं, वो ईश्वर के समान ही शक्तियाँ धारण करते हैं। उनके पास इतनी शक्ति होती है कि वो एक ब्रह्मांड की रचना भी कर सकते हैं। और किसी जीव को जिसको सौ जन्म लेने हैं उसको तीन जन्म में ईश्वर के पास पहुंचा सकते हैं, इतनी शक्ति वो कैरी करते हैं। ऐसे लोगों की जड़ें आपके साथ जुड़ी हुई हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको वेल्थ, आपको रिच, आपको मनी। मैंने जैसे कहा कि यहाँ पे एक महाशय पधारे थे चीते के रूप में, तो जो चीते होते हैं, जैसे जो चींटियाँ होती हैं ना, चींटियों में अगर आपको काली चींटी घर में दिखाई देती है तो इसका मतलब भी होता है समृद्धि, समृद्धि आने के योग बन रहे हैं। और जो चींटे होते हैं, मोटे-मोटे चींटे होते हैं, तो इसका मतलब होता है कि वेल्थ, क्योंकि चींटे कहाँ पे आते हैं, जहाँ पे शुगर होता है, जहाँ पे मिठास होती है, तो इसका मतलब है वो सेंस कर लेते हैं पहले से ही। जैसे भूकंप आने वाला है तो जो एनिमल्स होते हैं, डॉग होते हैं, उनको पता चल जाता है। जो नेगेटिव एनर्जीज होती है, भूत होती है, आत्माएं होती है, वो डॉग को दिखाई देती है, इसलिए वो रोना शुरू कर देते हैं। तो इसी तरीके से जो चीते हैं वो फील कर लेते हैं कि यहाँ पे संपन्नता आने वाली है, यहाँ पे समृद्धि आने वाली है। तो यहाँ पे चीता अपने आप यहाँ पे जो प्रकट हुए महाशय, तो वो यहाँ पे संदेश देने के लिए आए थे महादेव की कृपा से कि आपकी लाइफ में वेल्थ आना, आपको रिच बनना, आपकी लाइफ में मनी आना, ये ईश्वर की इच्छा महादेव की कृपा से है और ये चीज़ होनी है क्योंकि आपको बहुत सारी वेल्थ मिलनी है।
अपने लिए खड़े रहें। अगर आप किसी बिजनेस या किसी कार्य में, किसी सेवा में जुड़े हो और आपको लगता है बहुत चैलेंजेस हैं, कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा, मुझे करना या नहीं, तो विश्वास करें। ऐसा ना सोचें कि मुझे लॉस हो जाएगा, ऐसा ना सोचें मेरा डिसीजन सही है या नहीं, या मेरे पास एजुकेशन नहीं है, रिक्वायर्ड रिसोर्सेज नहीं है, कैसे होगा, कंपटीशन में बहुत बड़े लोग हैं, कुछ भी मत सोचिए। जो आपको इंट्यूशन आया उस डिसीजन पे पूरे विश्वास के साथ खड़े रहें, आपको कोई भी हिला नहीं सकता, क्योंकि वेल्थ, रिच बनना, मनी आना, ये तो महादेव ने आपके लिए कंफर्म किया है। क्यों? क्योंकि आपके साथ बहुत सारी डिवाइन सोल जुड़ी हुई हैं और आपको ये वेल्थ, रिचनेस या मनी यहाँ पे भोग भोगने के लिए या, या लग्जरी हाउस हो गया, बहुत महंगी गाड़ी हो गई और उसमें बस अच्छे से हम खुश हैं, नहीं, ये आपके लिए नहीं है। ये चीज़ें आपके रास्ते में दी जाएंगी, लेकिन आपको इससे ऊपर उठना है, आपको इससे बहुत आगे जाना है और इसलिए ये आपकी सहायक बनेंगी। कैसे? क्योंकि आपका जो पर्पस है उसे फुलफिल करने के लिए चीज़ें चाहिए, इसलिए ये आपको दी जा रही हैं। ये आपके लिए सक्सेस नहीं है, आपके लिए सक्सेस ये है, ये पाना सक्सेस है, ये सक्सेस नहीं है। तो ये जो चैनलिंग है, ये इसे मैं शब्दों में बयां नहीं कर सकती और बहुत कुछ है जिसे मैं कह नहीं पा रही हूँ, शायद कहा भी नहीं जा सकता, लेकिन आप थोड़ा सा इस वीडियो को सुनते हुए अगर ध्यान करेंगे महादेव का, तो वो चीज़ें जो मेरे अंदर चल रही हैं वो आपके अंदर चलेंगी, वो आपको सुनाई देंगी, वो आपको महसूस होंगी, आपके आंखों में आंसू होंगे और आपको पता चलेगा कि महादेव आपसे क्या कहना चाहते हैं। क्योंकि सारी चीज़ों को चैनल करके शब्दों में सीमित नहीं किया जा सकता। अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान करेंगे ना इस वीडियो को देखते हुए, आपको वही चीज़ें सुनाई देंगी, क्योंकि हम लोग भी सब एक ही वाइब्रेशन से तो जुड़े हुए हैं, हम सब भी तो एक ही सोल है, एक ही सोल का अंश है, वो उसी चेतना से जुड़े हुए हैं। तो आप MuDita के थ्रू जो चैनलिंग हो रही है, इस बॉडी के थ्रू जो चैनलिंग हो रही है, उसमें थोड़ा सा कंसंट्रेट करेंगे तो आप उन चीज़ों को महसूस कर पाएंगे। अगर ये वीडियो आपको मिली है तो निसंदेह आप प्रणाम करने योग्य हैं, क्योंकि आप बहुत बहुत हायर डायमेंशन से जुड़े हुए हैं। और हर हर महादेव करें। अगले वीडियो में मिलते हैं, क्योंकि अब मैं आगे कुछ नहीं कहना चाहूँगी। आशा करती हूँ कि ये संदेश आपके जीवन में आध्यात्मिक उन्नति लेकर आएगा और महादेव की कृपा आप पर बनी रहे।